तो हलो एंड वेलकम अगें दोस्तों Most much avoided musical romance से भरी movie सत्य फ्रेम की कथा कल अपना दूसरा दिन complete करके आस तीसे दिन में एंट्री माल लिया और क्या record तोर history create कर रही है भाई मान गए लोगों ये चटफडी full of romance से भरी movie और कार्तिक क्यारा की ये चोड़ी काफी पसंद आ रही है एक लाइन में कहूं तो कार्तिक और क्यारा ने बवाल मचा दिया है फिर से बुलबुलिया 2 के बाद जैसर टेंड इन दोनों को लेकर भुलबलिया में देखने को मिला था same vibe same trend फिर देखने को मिल रहा है तो आज जानगे कि movie में total कितनी कमाई करी है पहले दिन कितना कमाई है या total कितनी कमाई कर सकती है पब्लिक की तरब से कैसे review मिलने है film को जनता को ये film पसंद आ रही है या नही movie hit होगी या flop आप सब जानेंगे वसकुशी दिर में तो वीडियो को अंतक चरू देखना अगर आप भी कार्तिक और कियारा आडवानी के डाय हाड फैन हैं और मुवी का आप यह सब दिस इंतजार कर रहे हैं तब लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक और ने हो तो चैनल को सब्सक्र देखर जाएगी तो सम्टाइम धेर सारा इमोशनल ड्रामा जियां दोस्तो कार्तिक का वही चामिंग लूग देखने को मिलेगा और कॉमिक टाइमिंग की तो क्या कमाल डिलीवर करी गई यह कार्तिक की तरफ से इसी के साथ कियारा आडवानी ने भी कोई कमी नहीं छोड़ और सुप्रिया पार्ठी जैसे गजिस्टार देहिन को मिलेंगे जियां दोस्तो फिल्म को 29 जून को रिलीज कर दिया गया था जिसके लिए पब्लिक काफी एकसाइटे थी जिसमें आपको बर-बर के ड्रामा मिलने वाला है रोमेंस मिलने वाला है और कार्तिक भाई की उसे जनता के दिल में चाय हुई है इस जोड़ी की कैमेस्टी ने जनता के दिल से इस तरह लूटा है कि लोग वागई में इन पर ट्रस्ट करने लग गए है कि जब भी ये दोनों एक साथ आएंगे स्टेज फार देंगे और हुआ वही पहले दिन से ही बड़े-बड़े र इत्ते हुए कार्तिक आरियन और क्यारा आडवानी देखने को मिलेंगे बात अगर बॉक्स ओपिस की करें तो दोस्तों अपने पहले दिन औल इंडिया ग्रॉस बॉक्स ओपिस कलेक्शन लगबग साड़ी 10 क्रोड के आसपास रहा इसी के साथ पूरी दुनिया से लगबग 17 क्रोड तक के आसपास हो चुका था कल अपने रात तक बात करें आज यानि तीसरे दिन में कैसी ग्रोथ है तो यस मौनिंग में स्लो अक्यूपेंसी रेट है और कई जगए आज बारिश की वज़े से भी मौनिंग और आफ्टरून में एडवांस विंग स्लो ही देखने को मिलेगी लेकिन बावजुद इसके इवनिंग में जबर्दर स्टेंडिंग के साथ हाउस फूल सोस देते नजर आ रही है और एंड अप दड़े अल ओव इंडिया से 8 क्रोण से उबर का होल्ड करते नजर आएगी इसी के साथ अपने तीसरे दिन तक इंडिया से 24 क्रोण के आखडे को टस कर सकती है मूवी और पूरी दुनिया से 32 क्रोण के आखडे को क्रॉस कर सकती है दूस्तों मैंने बहुत बुल लिया आप आपकी बारी आपको क्या लगता है मूवी हिट जाएगे या फ्लॉप और 100 क्रोण कमा भी पाएगी या नहीं दूसा कारतिक और क्या ये जोड़ी आप लोगो को कैसे लगी फटा बड़ अपनी राइकाउन दोक्सों जोड़ से रखे कर जाना बाकि मूवी रिवीव और बॉक्स वाब इस से जुड़ी सारी अपडेट्स के लिए और बल्लीवूड हॉलिवूड और सौथ फिल्मों के अपडेट्स के लिए हमा